खबर जन्पर मुझफर नेगर से जाट महासभा के आलन करण 36 सम्मान समरों में पोचे भाकियों सुप्रीमो चोधरी नरीश, टिकैत और मीडिया सेंटर के अध्यक्ष होगा रोयल बुलिटिंग के संपादक अनिल रोय ने समाच के मिधावी चाठ चातरों को पर्षण शापत्र मेमंटो पहादे कर समारित किया है इसके साथ इचाठ चातरों को हर छेतर में पर्चम लहरानी की लिए प्रेरित किया और जाट समाच से शराब और दहेज जैसे खुर्तियों को खतम करने के विशेश अपीर की प्राइम लिकिन उस्चानी के लिए पावन अगरवान मुझब अच्छा योगदान है देश हित्मे तो कुछ न कुछ उसमें अच्छा लगाए इसे उसमें बच्चों सम्मानित करें अपने जो मारे सम्मानित है जो बुजुरुग है जो बिरादरी के जुम्मेदार है तो वैसा भी कट्टे हो जा तो बहुत बढ़िया रहा है ठीक है हाँ उन्हें कमेटिने करी होगी बाची तो नहीं या विरंदर वर्माजी को चोज़े के गैसा आपको आज जाट महासबाद द्वारा मेदावी चात्षात्राओं को सम्मानित करने का कारेकरम किया जाता है जिसमें जाट समाज के हजारों बच्चों को आज सम्मानित किया गया है और जाट समाज के उन प्रतिवाओं को किया गया है जो अपने गावं दिखा से निकल कर अलगको छित्रों में अप्लब दिया हासिल कर रही है एसी सेग्डव प्रतिबाय है जो गामें छेत्र से निकल कर मेडिकल के चित्र मरसीना के चित्र में प्रसास्निक सेवा की चित्र में गई है उन्सब को आज सम्मानित किया है जगदीब धनकरजी इस देश के उपराष्ट पती भी और राष्ट पती ऐसे गरीमा पूर्ण पत हैं जिसका सम्मान करना सभी का नेतिक दायत है उनको किसी जाती के बंधन में बांधना उचित नहीं है वो पूरे देश के उपराष्ट पती है विपक्ष को अपने फैसले पर चिंतन करना चाहिए आतमनतन करना चाहिए और एक मरियादा एक गरीमा विदालोग स सभा में राज्यासमा में बना रखनी चाहिए चुकित देश की करोड़ों जनता ने उन्हें सांसद बनाया है अपनी समस्याओं के किसान गरीम मजदूर की आवाज उठाने के लिए बनाया है वहां अपनान की बात करते हैं यहां जो भावना विपक्ष के लोग कुछ जाड समाज के युआं से सभी का अनरोद है कि सराब और देहिज पठाज जैसे कुर्ति उसे बचें शराब जिस जह रहे सराब आ जाएगी उसका पतन निश्चित है जाड समाज के बच्चों को बचचना चाहिए अपराज से बचना चाहिए खुट वाग्या की बात है कि पहले के मुकाबले कमी आई है आप देख रहे हैं यह हजारों बच्चे आज यहां शामिल है जो ग्रामें छेत्र के हैं छोटे-छोटे जमीदार परिवार पर जहां छोटी-छोटी जमीने लेकिन वह बच्चे आज मैनत करके अलग-छेत्रों में भविश्य उनका अपनी योग्यता के आधार पर यह निर्धारी तो होगा केवल अपराद और साब जैसे दुनकृदियों से बचने का आविशक्ता है